गेहूँ के आटे से एकदम रुई जैसा सॉफ्ट सा केक आज हम लोग घर के सामानों से ही बनाएंगे, वो भी कुकर में। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल desi various food में। अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर केक बनाने की सभी सामग्री ले लिया है। मेजरमेंट के लिए मैंने एक कटोरा यूज़ किया है। इसी कटोरे के नाप से हमें सब सामान लेना है। यहाँ पर हमें दो कटोरी गेहूं का आटा लेना है और एक कटोरी के करीब Milk powder लेना है। आप कोई से भी कंपनी का Milk powder ले सकती हैं। और उसी कटोरी के नाप से मैंने एक कटोरी शक्कर लिया है और फिर उसके बाद मैंने एक कटोरी से दो से तीन चम्मच के दो से तीन चम्मच कम मैंने Refined oil लिया है। आप चाहें तो घी और Refined oil या फिर बटर और Refined oil दोनों को मिक्स करके भी ले सकते हैं। रूम टेम्परेचर पे मैंने Milk लिया है मलाई वाला, दो डेयरी Milk, हाफ टेबल स्पून मैंने Baking powder और वन फोर्थ Soda लिया है। यहाँ पर सबसे पहले हम जो शक्कर है उसे हम पीस लेंगे। सबसे पहले मैंने शक्कर का मेजरमेंट कर लिया है एक कटोरी, उसके बाद मैं यहाँ पर पीस ले रही हूँ। आप भी इसी तरह से मेजरमेंट करने के बाद पीस लीजिएगा। और उसी के साथ यहाँ पर मैंने पाँच से छः चम्मच के करीब दूध को अच्छे से गर्म कर लिया है और उसमें मैं सभी डेयरी Milk को डाल दे रही हूँ ताकि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। आप चाहें तो कोई सा भी डार्क Chocolate यूज़ कर सकते हैं, पर डेयरी Milk ऐसा है जो कहीं पर भी आराम से मिल जाएगा, इसलिए मैंने डेयरी Milk लिया है। अगर आप चाहें तो इस Chocolate को स्किप भी कर सकते हैं। अब केक को फेंटने के लिए मैंने सबसे बड़ा सा बर्तन ले लिया है, बॉल ले लिया है। आप चाहें तो गंज वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हमें जितना भी शक्कर हमने पीसा था उसे ले लेना है और जो Refined oil है उसे लेना है। इन दोनों को लेकर अब हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और क्लॉकवाइज हमें इसे दस से पंद्रह मिनट के करीब अच्छे से फेंटना है। इसको आप जितना अच्छा फेंटेंगे ना, आपका केक उतना ही अच्छा फ्लफ़ी सा बनेगा। दस से पंद्रह मिनट के बाद आपको ये जो मटेरियल है वो थोड़ा सा सॉफ्ट सा और जो कलर है वो और भी ज़्यादा वाइट दिखना स्टार्ट हो जाएगा और थोड़ा सा थिकनेस आने लगेगा। तब आप इसमें और बाकी का जो रॉ मटेरियल है उसको ऐड करेंगे। उसके लिए मैंने सबसे पहले बड़ा सा छन्नी लिया है और इसमें मैंने गेहूं का आटा, दो कटोरी के करीब गेहूं का आटा ली हूँ। आप देख सकते हैं एक कटोरी मैं पहले डाल दी हूँ और एक कटोरी अभी डाल रही हूँ। और उसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ Milk powder. अब मैं डाल रही हूँ half table spoon baking powder और वन फोर्थ स्पून Soda. अगर आपका जो कंटेनर है या फिर कटोरा है वो थोड़ा सा बड़ा है तो इस जो Baking powder और Soda है उसका जो क्वांटिटी है थोड़ा सा ज़्यादा कर सकते हैं। उसी के साथ मैं पिंच ऑफ नमक डाल रही हूँ और मैं डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून छोटी इलायची का पाउडर। छोटी इलायची का पाउडर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। इन सब चीज़ को अच्छे से छान लेना है। यहाँ पर देखिए मैं अच्छे से छान ले रही हूँ। अब जो बाकी का जो कचरा है उसको अलग से आप हटा दीजिएगा। सभी चीज़ को अच्छे से आप अब आप मिक्स कर लीजिए।
इस मिक्स करते समय भी आपको ध्यान रखना है कि आपको क्लॉकवाइज ही मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे Milk. सबसे पहले हम इसमें जिसमें हमने डेयरी Milk मेल्ट करके रखा था उससे हम डालेंगे। सभी डेयरी Milk को अच्छे से आप डाल लीजिएगा, थोड़ा भी डेयरी Milk बचना नहीं चाहिए। और उसके बाद आप इसमें डालिएगा Milk. यहाँ पर मैं Milk के साथ थोड़ा जो दूध में मलाई होता है ना उसे भी डाल दे रही हूँ। एक दो चम्मच के करीब होगा मलाई, उसे मैं डाल रही हूँ। थोड़ा सा दूध डालने के बाद अब इसे आप मिक्स करना स्टार्ट कर दीजिए। इसको मिक्स करते समय थोड़ा सा परेशानी होगा, पर आप थोड़ा थोड़ा Milk करके डालिए और इसको मिक्स करना स्टार्ट कर दीजिए। मिक्स करते समय याद रखिएगा इसे आप क्लॉकवाइज ही घुमाइएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं कैसे कर रही हूँ, उसी तरीके से आपको भी करना है। तो यहाँ पर अच्छे से जो हमारा मिक्सचर है उससे मिक्स नहीं हो रहा था, तो मैं एक बड़ा सा जो चम्मच होता है ना उससे मैं अच्छे से पहले मिक्स कर ले रही हूँ। यहाँ पर बहुत ही अच्छे से सब कुछ मिक्स हो गया है हमारा रॉ मटेरियल। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ देसी जुगाड़ कलछुल, क्योंकि मुझे कलछुल से जितना अच्छा मिक्स होता है ना उतना अच्छा मुझसे किसी से भी मिक्स नहीं होता है। तो इस तरीके से हमारा जो बैटर है आप देख सकते हैं, जो ना तो बहुत ज़्यादा पतला है और ना ही बहुत गाढ़ा है। यहाँ पर मैंने आधा कप के करीब बड़े वाला मग जो होता है ना कप का, उससे मैंने आधा कप के करीब Milk लिया था, जिसे मैंने पूरा यूज़ किया है। और इसके बाद हमें इसे फेंटना है कम से कम आधा घंटा। आधा घंटा आप आराम से इसे क्लॉकवाइज ज़रूर फेंटिएगा। 20 से 25 मिनट के बाद आप देखेंगे कि जो आपका आ, केक का जो रॉ मटेरियल है ना वो बहुत ही सॉफ्ट सा होने लगेगा, एकदम मखमल की तरह आपसे कलछुल चलना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, गैस को ऑन करना है और कुकर को रखना है। यहाँ पर मैं रख दे रही हूँ एक स्टैंड, आप चाहें तो नमक या फिर आ, कटोरी वगैरह भी रख सकते हैं। और जो ढक्कन होता है उसका मैं यहाँ पर सीटी और रबड़ निकाल दे रही हूँ और इसको प्री हीट होने के लिए छोड़ दे रही हूँ कम से कम दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद हमारे पास जो टाइम है ना उसमें हम केक है, केक का जो रॉ मटेरियल उसे और अच्छे से फेंट ले रहे हैं। मैंने यहाँ पर केक को कम से कम आधा से पौन घंटा आराम से फेंटा है और इसको अब मैं कर दे रही हूँ साइड। अब हम करेंगे डस्टिंग का काम। उसके लिए मैंने ले लिया है अपने कंटेनर। अगर आपके पास ऐसा कंटेनर नहीं है तो आप इस तरीके से गंज भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डालेंगे दो से तीन बूंद के करीब ऑयल। ऑयल को हमें बहुत ही अच्छे से चारों तरफ लगा देना है। यहाँ पर हम बटर पेपर का यूज़ नहीं कर रहे हैं, इसलिए हम अपना कंटेनर को ना फुल ऑन बटर पेपर के जैसा बनाना है। तो तेल लगाने के बाद मैं यहाँ पर डाल दे रही हूँ आटा, और आटे को हमें अच्छे से डस्टिंग करना है। आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ, उसी तरीके से आप भी इस तरीके से कीजिएगा। ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका जो केक है ना वो बहुत ही आराम से निकल जाएगा। तो जितना भी एक्स्ट्रा आटा बचेगा उसको आप फिर से कटोरी में रख दीजिएगा।
तो यहाँ पर हमारे कंटेनर बहुत ही अच्छे से डस्टिंग हो गया है और जो कुकर है वो भी दस मिनट हो गया है। तो अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एसेंस। यहाँ पर मैं Chocolate एसेंस डाल रही हूँ, आप चाहें तो कोई सा भी एसेंस डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो से तीन बूंद के करीब एसेंस डाला है। अब इसे मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ और उसके बाद हमें इस रॉ मटेरियल को डालना है हमारे कंटेनर में। आप एक बात का ध्यान रखिएगा, ये जो मटेरियल है उसे आप डायरेक्ट बीच में मत डालिएगा, किनारे किनारे करके आप डालना स्टार्ट कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सभी अपना जो केक का मटेरियल है उन सबको कंटेनर में डाल दिया है और अब यहाँ पर हमें केक को करना है सेट। उसके लिए आप थोड़ा सा उठा उठा कर इसको पटकिए ताकि ये जो है इसके अंदर कोई भी बबल्स ना रहे। यहाँ पर हमारा कुकर प्री हीट हो गया है, तो अब इसे आप बहुत ही सावधानी से डालिएगा क्योंकि कुकर बहुत ज़्यादा गर्म होता है। तो यहाँ पर मैंने भी अपना कंटेनर डाल दिया है और लगा दिया है ढक्कन। अब इसे आप 45 मिनट तक एकदम लो फ्लेम पर छोड़ दीजिए। आपको मैं एक बार लो फ्लेम करके दिखा भी रही हूँ। तो इस तरीके से आप लो फ्लेम पर 45 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उससे पहले आप इसे एक बार भी देखिएगा नहीं। 45 मिनट के बाद यहाँ पर देखिए हमारा जो केक है बन के हो गया है तैयार। तो मैं एक टूथपिक है उसे डाल कर देख ले रही हूँ। तो यहाँ पर मैं टूथपिक हमारा जो है वो बहुत ही क्लियर निकला है। तो हमारा केक तो हो गया बन के तैयार, पर इसमें अभी आया कलर नहीं है, इसलिए मैं इसे और 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर छोड़ दी हूँ। 10 मिनट के बाद आप देखिए केक में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। और अब इसे आप बहुत ही सावधानी से निकालिएगा क्योंकि कुकर बहुत गर्म होता है, इसलिए मैंने क्या किया था, हाथ में ना जो हैंड टॉवेल आता है उसे लपेट कर निकाल ली हूँ। कंटेनर से केक को निकालने के लिए इसे आप आधा घंटा के लिए छोड़ दीजिए। आधा घंटा छोड़ने के बाद अब मैं यहाँ पर एक बार चेक कर ले रही हूँ केक कहीं पर चिपका तो नहीं है कंटेनर से, पर ये नहीं चिपका है, चारों तरफ से मैंने चेक कर लिया है। और उसके बाद मैं इसको बहुत ही आसानी से केक को कंटेनर से निकाल लूँगी। ये देखिए कितने आसानी से निकल गया ना, और कहीं पर भी केक हमारा चिपका हुआ नहीं था। तो लीजिए हमारा एकदम रुई जैसा केक बन के तैयार हो गया है, वो भी सिर्फ घर के सामानों से। तो देरी किस बात का है, आप भी अपने घर में इस तरीके से एक बार केक बना के ज़रूर देखिएगा। अब मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ। केक को पूरी तरह से ठंडा होने में कम से कम डेढ़ से दो घंटा आराम से लगता है। तो यहाँ पर हमारा केक अभी भी हल्का हल्का गर्म है, आप देख सकते हैं। उसके बाद भी देखिए कितना ज़्यादा स्पॉन्जी है। घर के सामानों से ही जब इतना अच्छा केक बन जा रहा है घर पर, तो मार्केट का केक किसे ही खाना है। मेरे घर में तो किसी को भी मार्केट का केक उतना अच्छा लगता नहीं है। हम लोग तो इसे ऐसे ही खा लेते हैं, पर जब बच्चे को सर्व करने की बारी आती है ना, तब मैं उसे इस तरीके से Chocolate सिरप लगाकर सर्व करती हूँ, तो उसे और भी अच्छा लगता है।
तो आपको ये रेसिपी कैसा लगा कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।